आज के वीडियो में मैं आपको ITI में होने वाले वर्क्षाप केल्कुलेशन एंड साइंस के पिपर में हर बार की इस परकार के कोश्चन आप देए उनुका सिल्यूशन बताऊंगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल के साथ बने रहें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके तो पहला कोश्चन है वाट आर दा टू क्लासिफिकेशन ओफ सिस्टम ओफ यूनिट इकाईयों की परनाड़ियों के दो परकार कौन से हैं तो उसके चार अप्स है पहले बरिट इसेंड मीत्रिक ग्राइविटेशनल एंड नोण ग्राइविटेशनल फंडमेंटल और आईट्र और डि अप्सम में की लैंग्रेज में दियों गे इंग्ली root और हिंदी डोनों में तो आप जैसे इंग्लीus में हिंदी में। जैसे question है what are the fundamental unit तो fundamental unit मूल भूतिकाईया जो कौन सी होती है इसके option दियो है लंबाई दरवयमान आइतन A option है B option है लंबाई दरवयमान शमे और C option है लंबाई दरवयमान शेतरफल और D option है लंबाई दाब और आइतन तो इसका जो सही option है वो option B है length, mass or time ये तिन्नों unit होते हैं length लंबाई के लिए mass द्रववान के लिए जो भार के लिए और t time समय के लिए तो ये मूलभूत इकाईयां होती है तीसरा question है what denotes letter m in mks system जो mks पर नाड़ी में m अक्सर का क्या मतलब है तो m इसके option दियो है meal, meter, millimeter और micron तो इसका जो सही option है वो option b है meter तो meter इसका सही option है option b चोथा question है how many millimeter are there in one inch एक inch में कितने millimeter होते हैं तो इसके option दियो है ये जो दो side option दियो है ये हिंदी और English दोनों के लिए है जैसे English के लिए जो पहला 2.54 mm और हिंदी के लिए भी 2.54 mm है इसमें confuse नहीं होना है तो ये ऐसे करके दो side में option दियो हैं तो answer ये एक ही है जैसे जैसे A option है 2.54 mm B option 25.4 mm C option 24.5 mm और D option 2.45 mm तो इसका सही option है B option 25.4 mm 25.4 mm इसमें एक इंच में mm होते हैं अगला option है अगला जो question है What is the LCM of 12, 18, 6, 30 12, 18, 6, 30 का LCM कितना होता है तो LCM हम निकालेंगे जैसे हमने 12 लिख लिया 18, 6, 36 तो LCM को निकालने के दो तरीके हैं ये division method का है और एक अलग-अलग से factor निकालने का होता है तो division method से करेंगे एकी बार में दो चीकी बारा, दो निम ठारा, दो तीए 6 और ये 18, दूने चत्तिस तो फिर इसको दो से कर लेंगे दो तीए 6, 9 नहीं आएगे ये भी multiply दो निम में 18 तो फिर हम अगे इसको कर लेंगे तीन से, तीन एकम तीन तीए 9 तीन एकम तीन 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 तीए 9 फिर इसको तीन से करेंगे हम तो ये पूरा divide हो जागा तीन, तीन, दूने थारा, दूने चत्तिस तो इसका जो option आएगा C option इसका सही option है 36 C option तो ये हैसे हम LCM निकाल सकते हैं तो अगला question है चछटा question What is the HCF of 18, 12, 24 18, 24, sorry 18, 24, 24 का HCF highest common factor कहा है महत्म समापुरत कहते हैं जिसको वो क्या है तो इसके पहले factor निकाल लेंगे 18 के इसके भी दो तरीके हैं division से भी निकाल सकते हैं और वैसे भी निकाल सकते हैं ऐसे अलग-अलग factor करके तो दोनो तरीके बता जिता हूँ मैं आपको रगल है 24 तो इन में common क्या है जैसे ये two common है इसको लिख लिए हमने उसके बाद ये three common है इसको लिख लिए हमने उसके बाद यहाँ three seven है यहाँ two two है इसका मतलब कोई भी common नहीं है तो two three जा six तो ये इसका जो option b है वो सही option है तो छे इसका answer आएगा साथ हों question है जो what is the improper fraction for the mixed given fraction तो दिये गे मिसरित भिन में से जो इसकी अनुचित भिन कौन सी होगी तो ये क्या दिया हुए साथ से ही तीन बटे साथ तो साथ से साथ को multiply करेंगे नंजा और इसमें उपरवाड़े तीन जोड़ देंगे तो कितना हैगा 52 तो ये 52 आ जाएगा उपर और निच्चे 7 तो 52 बटे 7 तो इसका जो option है ये option A इसका सही option है 52 अपोन 7 जो आठवाँ question है convert decimal 0.0006592 fraction अब इसकी दसमलो भिन को सधारन भिन में बदलना है तो इसमें कितना है दसमलो भिन में दसमलो भिन में है ये 659 और इसके दसमलो के बाद कितनी डिजिट है 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो 6 डिजिट है तो 6, 0 लगा देनी है ये ये 6, 0 लगा देनी है तो इस प्रकार हम जैसे 6, 0 हैं तो 6 प्लेस छोड़के 1, 2, 3, 4, 5, 6 छोड़के डैसिमल आ जाता है तो ये इसकी जो इसका option है हमारे पास है जो D option है 659 divided by ये 10 लैक तो ये इसका सही अंसर है अब अगला question देखते हैं इसका अब ये इसको सरल करना है हमने 3 बटे 4 जमा 2 बटे 5 माइनस 5 बटे 20 तो इसको हल करना है कि इसका क्या option सही होगा तो पहले हम इसका calcium ले लेंगे calcium 4, 5 और 20 का calcium कितना आएगा जैसे 4, 5 और 20 अलग से इसका calcium ले लेंगे पहले 2 से divide करेंगे इनको जो जो divide होते हैं दोबारा फिर 2 से 1, 5, 5 और अगली लाइन में फिर 5 से हो जाएगा तो 5, 2 जा 10, 2 जा 20 तो 20 सकैलसियम आ जाएगा अब 4 से इसको जो पहले की निचे 4 है 4 से इसको भाग करेंगे 5, 5 ती है 15 प्लस अगे-अगे 5, 5, 4 जा 20 4, 2, 8 माइनस 20 से 20 को डिवाइड करेंगे 1, 1, 5 जा 5 तो कितना हो जाएगा 15 राट 23, 23 में से 5 गे 18 बटे 20 और इसको हम इसको हम काट देंगे 9 दूने 18, 10 दूने 20 तो इस परकार ये 9 बटे 10 इसका अंसर आ जाएगा और सही ओप्सन होगा ये ओप्सन B इसका सही अंसर होगा 9 बटे 10 तो इस परकार हम इस परकार के जो फ्रेक्शन में दिये हो प्लस ये माइनस वाले सम उनको हल कर सकते हैं अगला कोश्चन है हमारे पास डिवाइड कीजिए तो डिवाइड किसको करना है 20 बटे 31 पंद्रा बटे 62 से तो हम इसको लिख लेंगे ऐसे 20 बटे 31 डिवाइड 15 बटे 62 तो डिवाइड करने पे जब हम इसके साइन χेंज करेंगे इसको मुल्टिप्लाई करेंगे इसको निच्छे करेंगे तो 62 उपर चला जाएगा 15 निच्छे तो इससे काट देंगे इसको 31 दूने 62 अब यह 5 पे कट जाएंगे 3 पंजे 15 चार पंजे 20 तो 4 दूनी 8 वटे 3 तो जैसे 8 को डिवाइड कर देंगे 3 दूनी 6 दो से ही 2 वटे 3 2 से ही 2 वटे 3 आ जाएगा तो इसका अंसर है यह 2 से ही 2 वटे 3 ओप्सन D तो ओप्सन D इसका सही अंसर है तो इस परकार हम है सी फ्रेक्शन को जिसमें डिवाइड का साइन हो डिवाइड करना हो तो हम इस तरीके से इसको डिवाइड कर सकते हैं What is the product of 0.03 multiply 0.5 तो 0.03 को 0.5 से हम कैसे गुणा करते हैं तो 5 तिये 15 आ गया सिद्धा ही कर लेंगे इसको 5 तिये 15 आ गया अब decimal के बाद कितने प्लेस हैं दसमलो के बाद एक दो तीन प्लेस और एक ये चार प्लेस तो चार प्लेस छोड़ने हैं 1,2,3,4 और यहां दसमलो लगाना है तो ये अंसर आ जाएगा तो 0.0015 तो इसका सही option है उनकी गुणा कर सकते हैं अगला कोस्चन देख लेते हैं अगला कोस्चन है सरल कीजिए 17.2 बटे 6.5 तो इसको हम हल करेंगे पहले तो 17.2 का दसमलो हम खतम करेंगे निच्चे लगा देंगे 2.0 और उपर वाला जो 5.2 है उसका 10 निच्चे लगा देंगे उसका 10 मलो तोड़ लेंगे और निच्चे वाला जो 6.5 है इसका जो 10 मलो है उपर चला जाएगा इस परकार 10 से 10 कट जाएगा ये 13 पर कट जाएगे दुनों 13.5 तेरा चोफ़ बावन चार और ऐसे है अब हम इसको अपना निच्चे कितना जाएगा 500 और उपर आ जाएगा इसको मल्टिप्लाई कर लेंगे तो ये आ जाएगा इसका option जो D है इसका सही अंसर है 13.99 तो इस हम इसको इस परकार के जो सम है उनको हल कर सकते हैं अगला question देख लेते हैं what is the length of each part of a copper wire of 225 meter long is cut into 900 equal part तो यदि किसी 225 meter लंबे तार को 900 ब्राबर भागों में बाट दिया जाए तो पत्ति एक भाग की लबाई कितना होगी तो 225 है 225 को हम 900 ब्राबर भागों में बाटना है तो इसको 225 को हम 900 से भाग करेंगे तो यह भाग करेंगे कैसे करेंगे इसको भाग 225 और 900 से भाग करना है पहले ही इसमें दस मल लब आजेगा जीरो पांच 12 में से 8 के 4 और यह 9500 तो यह पूरा पूरा कट गया तो 0.25 तो कितना गया यह 0.25 तो इस परकार हम जैसे हमने एक 0 लगाई थी इसका तो हमने यहां पे दस मल लब लगा लिया था उसके बाद नो दून ए थारांसो थारांसो आ गया था फिर इसमें जैसे शाड़े चारसो बचा फिर 0 ले ली तो नो पंजे पैंटारी सो तो पूरा पूरा गट गया तो इसका जो उप्सन भी है वह सही अन्सर है जीरो तो इस प्रकार हम जो मैत का जो फर्स्ट इयर का पेपर है तो उसको हम हल कर सकते हैं और पूरे जो इस प्रकार के कोश्चन आएंगे आपके तो इनकी आप प्रैक्टिस कर सकते हो